मा लखना के चड़णों में नमन करता हूं बड़े वुजर्गों को प्रणाम करता हूं बच्चों को धीर सारा प्यार देता हूं लेकर हाजिरूं फिर साप्ताहिक राशिकों ये सप्ता खासा तौर पर शुप जाने वाला है एक तारिक को अनन्च चतुर्थशी है बात देखी तो तरपन जरूर कर लीजेगा और अगर आपकी कुंडली में किसी भी तरह का पित्र दोश इस तरह की कोई समस्या है तो निजात चली अब राशिफल की तरफ बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं मेश राशिकों कारोबार में मंदी नौकरी में थोड़ी समस्या केरियर में थोड़ी सी असफलता देखने को इस सथा मिल रहेगी धन के मामलों में उआपो की इस्तिती रहेगी चीजे आसानी से नहीं होंगी तो थोड़ा मैनेज ज़्यादा करने पड़े हैं स्वास्त के मामलों में हलाकि ठीक हैं आप लेकिन जोटा मोटा अगर कोई डि 20 और 31 तारिक शुव रहेगी इस सप्ता महा उपाय की बात करूं तो हनवान जी की बूजा करना लाबगारी होगा इस सप्ता भाग को मिलते हैं 10 में 6 अनुद बात कर लेते हैं व्रशा व्राश्माद की केरियर व्यवसाय में तरक्की के संकेत है कोई शुभ समाचार केरियर से रिलेटर मिल सकता है धन में वरधी के सयोग है शेर मार्केट में खासा लाव के संकेत मिलते हैं पारवारिक जीवन खुशाहाल रहेगा कोई अफेयर शुरू हो सकता है कोई एक्स्ट्रामैर्टल अफेयर शुरू हो सकता है तो इन सब चीजों से बचने की कोशिश करें बारवारिक जीवन ओवर और खुशाल दिकराए, स्वास्ते मामलों में भागिशाली हैं आप कहीं कोई समस्या नहीं रहेगी शुब तारिक की बात करें दो रहेगी, उपासना की बात करें तो इस फटक की माला से शंकर जी की उपासना करें इस सब्ता लाग होगी बात कर लेते हैं मिद्वन राशिवाद, बात केरियर वेवसाय में, तरक्की के संकेत है, केरियर वेवसाय में कुछ उठान के संकेत है, उठान देखने को मिलेगा, प्रमोशन के संकेत या कहीं दूसी जगे से आफर के भी संकेत मिल रहेगे, धन के मामलों में भागिशाली है आप आसानी से धन के सारे कार होते जाएंगे, पैत्रक संपत्ती से भी लाप के संखे मिलना है। खास तोर से पारवारिक जीवन की बात करें तो निश्चित तोर पर पत्री पत्री के संब्ध बैतर रहेंगे, एक दूसरे का खासा सहीओ करते हुए नजलागे। स्वास्त के मामलों में पत्री को पेट की समस्या या घुठनों की समस्या हो सकती है, उस पर थोड़ा फोकस करेंगे। शुब तारिक की बात करें, तीन रहेगी एक सब्धा। महा उपाई की बात करें, तो मून की दाल का दान देना एक सब्धा लाप मिलेगा। इस सब्धा भाग को मिलते हैं तसमसे सब्धा। अब बात कर लेते हैं भाई करकरा शिवास्त की केरियर वेर्साय में तरक्की, कोई बादल छटने जा रहे हैं, कोई पुरानी हुआ रुका हुआ काम पूर होने जा रहे हैं, केरियर में मन प्रसंद रहेगा, अधकारी वर् रखीन है, पित्रक सम्पत्ती मिल सकती है, माता पिता से धन प्राफ्त हो सकता है पती-पत्नी के बीच भी धन का जो रुझहान है, वह द'नं का आक्मन है, वह पढ़िगा। पती-पत्नी के रिस्ते मचबूट होते हैं, स्वास्त के मामलों की बात करें तो थोड़ा सरदी जुकाम बुखार का फ्याल रखेगा पकिस्वास्त की बहतर रहेगा इस सब्ता शुप तारिक की बात करें दो रहेगी शुप महाउपाय की इस सब्ता बात करें तो शंकर जी का नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय का पाढ़ बाराबार जरूर करिएगा इस मत्त का इस सब्ता भाग कुने तसमे से साथ है अब बात कर लेते हैं सिंगरा शिवाद के कैरियर वहसाय में लाब के संखे हैं कारोवार में तरक्की के योग पंते लिजरा रहे हैं पारवारी जीवन खुशाल रहेगा धन के मामलों में असानी करिए लाग लेगा इस सब्ता भाग को मिलते हैं तसमे से चैन अब बात कर लेते हैं कन्याराशिया कैरियर वहसाय में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा आसानी से डिसीजन नहीं ले पाएंगे अधकारी वर्ग आपसे खुश नहीं रहेगा थोड़ा फोकस चाता करने की ज इताते का थिस सुही रहेंगे भागिशाली रहेंगे कहीं अर चार और पाच्ष कि बात करें तो हर चाही तो बाद कैरियर वैसाय में तरक्की के संकेट है केरियर वैसाय में कुछ इठान क windowsने को मिलेगा प्रमोशन के संकेत या कहीं दूसरी जगह से उफर के अभी संकेत मिल देने धन के मामलों में भागिशाली आप आसानी से धन के सारे कार होते जाएंगे पैत्रक संपत्ती से भी लाव के संकेत मिल देने खास तोर से पारवारी जीवन की बात करें तो निश्चित तोर पर पत्री पत्री के संब्ध बैतर रहेंगे, एक दूसरे का खासा सहयोग करते हुए नजरा, स्वास्त के मामलों में पत्री को पेट की समस्या या घुठनों की समस्या हो सकती है, उस पर थोड़ा फोकस करें, शुब तारिक की बात करें, तीन रहेगी एक सप्ता, महा उपाई की बात करें, तो मून की दाल का दान देना एक सप्ता लाग मिलेगा, इस सप्ता भाग को मिलते हैं तसमस साथा, अब बात कर लेते हैं तुलाराशियो, कैरियर और व्यवसाय में इस्थिती पहतर होती जा रही है, लोग आपकी लोहां मानेंगे और आपके काम की तारीव करेंगे, धन के मामलों में शेयर मार्केट में खासा लाब इस सप्ता होने जा रहा है, ये सप्ता बड़ा शुब रहेगा, धन के लिया आस से, बात करें पारवारिक जीवन की, पारवारिक जीवन खुशाल रहेगा हाला ही थोड़े टाइम के लिए अलगाओ हो सकता है पती बर्दनी के बीच लेकिन कोई दिक्कत भरी बात नहीं है स्वास के मामलों में जो स्वास की सप्ता पिछले सप्ता थोड़ी बहुत दिक्कत थी सर्दी जुखाम बुखार वो भी खतम हो जाएगी इस सप्ता शुब तारिक की बात करों तो एक तारिक शुब रहने वाली है इस सप्ता महा उपाए इस फटक की माला से शंकर जी का मंत्रों का बात करिएगा लागा इस सप्ता भाग को मिलते हैं तस में से आठ प्रश्चिक राशी वालों की बात करें तो केरियर व्यश्याय में परवारिक जीवों ने पती पत्नी के पीछ क्लेज बढ़ना ये प्रेमी प्रेमकाओ के पीछ अलकाओ की स्थिति दिख रही है परवारिक जीवन में हाला कि पती पत्नी का आपस में सहयोग बढ़ता नचला रहा है प्रेमी प्रेमकाओ पी एक तुसरे का खुब सहयोग करेंगे आपस का कॉंफिडेंस बढ़ाएंगे स्वास्ते मामलोगी बात करें पाचन तंत थोड़ा करवर रहेगा उसी के साथ साथ थोड़ा गौत दिक्कत आपको गले की भी हो सकते इस सब्सक्राइब शुप तारिक की बात करूँ बीन रहेगी महा उपाए ओम ब्रम ब्रहस्पतियनमा इस मत का पाट करेंगे इस सब्सक्राइब को मिलते हैं 10 में से 6 मकर्रा शिवाद केरियर वहसाय में इस्ति समालने की ज़रूरत है थोड़ी सी दिक्कत बढ़ रही है थोड़ी समस्या बढ़ रही है धन के मामलों में भाकिशाली में नहीं है आप इस सब्सक्राइब अपना धन थोड़ा फोकस करके रखना है नहीं त साथ साथ खास तोर से पारवारिक जीवन पे भी धन्यान दीजिएगा नहीं तो दिक्कत बढ़ सकती है स्वास के मामलों में थोड़ा सा थ्यान देने की जरूरत है शुब तारिक की बात करो तो तीन रहेगी इस सब्सक्राइब शुब महा उपाय की बात करो कबूत्रों को पाच कुमराशी की बात करें तो इस्तितियां बेटर होती जा रही इस सब्ता पिछले सब्ता से कैरियर वेवसाह में तरक्की के योगे धन के मामलों में भाव शाली है आसानी जे धन आता रहेगा पारवारिक जीवन खुशाल रहेगा बेटर रहेगा स्वास बेटर होता शुब तारिक चार रहेगी शुब रंग वाइट रहेगा इस सब्ता और महा उपाय की बात करूं तो शनी चारी से आप पाठ कर लेगा इस सब्ता बात कुमें तसमीं से आध अब बात कर लेते हैं मींदा शिवन कैरियर वेवसाह में तरक्की के योगे आपकी बात आपके अधिकारी मानेंगे और आपका रुद्बा बढ़ेगा धन के मामलों में धन आसानी से आता दिखराए धन में वर्दी के भी संकेत मिल रहेगा पारवारी जीवन खुशाल रहेगा पती-पतनी माता-पिता का भरपूर से जोग मिलेगा स्वास्त के मामलों में कोई पुरान तो शेयर करिए सबस्क्राइब करिए लाइक करियो और तक पहुझाए आज के लिए फिलाल पर दीक वर्ट को बहुत बात धारियों